Hello everyone, welcome back to ilmhasilkaro dot com. आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि मुख्तलिफ वेजिटेबल्स को इंग्लिश में क्या कहते हैं। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और हाँ, बेल के बटन को दबाना मत भूलिएगा और वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिएगा। So let's start our video. हमारे पास फर्स्ट vegetable है खुम्बी, जिसे इंग्लिश में मशरूम कहते हैं। यहाँ एक बात याद रखें कि वेजिटेबल्स को कभी भी आप vegetable या vegetable नहीं पढ़ेंगे, ना इसे वेजी पढ़ेंगे ना इसके आखिर में टेबल लगाएंगे, बल्कि इसे सही तरीके से प्रोनाउंस करेंगे vegetable, vegetable. Next one is पालक। पालक को इंग्लिश में स्पिनच कहते हैं। पालक स्पिनच। नेक्स्ट वन इज पुदीना। पुदीना को इंग्लिश में मिंट कहते हैं। नेक्स्ट वन इज प्याज। प्याज को इंग्लिश में अनियन कहते हैं। इसे ओनियन नहीं पढ़ेंगे बल्कि इसे पढ़ेंगे अनियन। फूल गोभी। फूल गोभी को इंग्लिश में कॉलीफ्लावर कहते हैं। फूल गोभी कॉलीफ्लावर। नेक्स्ट वन इज टमाटर। टमाटर को इंग्लिश में टोमेटो कहते हैं। टमाटर टोमेटो। नेक्स्ट वन इज चुकंदर। चुकंदर को इंग्लिश में बीट रूट कहते हैं। चुकंदर बीट रूट। भिंडी तोरी को इंग्लिश में लेडी फिंगर कहते हैं। जी हाँ, आपने देखा होगा कि इसकी जो शेप है लेडी फिंगर की तरह होती है, स्पेशली स्मॉल फिंगर की तरह, तो इसीलिए आई थिंक इसे लेडी फिंगर का नाम दिया गया है। नेक्स्ट वन इज अदरक। अदरक को इंग्लिश में जिंजर कहते हैं। अदरक जिंजर। आलू को इंग्लिश में पोटैटो कहते हैं। आलू पोटैटो। नेक्स्ट वन इज बंद गोभी। बंद गोभी को इंग्लिश में कैबेज कहते हैं। बंद गोभी कैबेज। गाजर को इंग्लिश में कैरेट कहते हैं। गाजर कैरेट। इंग्लिश में इसे लेमन कहेंगे। लीमू लेमन। सब्ज मिर्च। सब्ज मिर्च को इंग्लिश में ग्रीन चिली कहते हैं। सब्ज मिर्च ग्रीन चिली। मटरों को इंग्लिश में पीस कहते हैं। सिंगल मटर होगा तो इसे पी कहेंगे, अगर बहुत ज़्यादा मटर होंगे तो इसे पीस कहेंगे।
मूली को इंग्लिश में रेडिश कहते हैं। मूली, रेडिश। सब्ज धनिया को इंग्लिश में ग्रीन कोरिएंडर कहते हैं। सब्ज धनिया, ग्रीन कोरिएंडर।
सलाद पत्ता को इंग्लिश में लेटस कहते हैं। सलाद पत्ता, लेटस। नेक्स्ट वन इज शकरकंदी। इसे इंग्लिश में स्वीट पोटैटो कहते हैं। शकरकंदी, sweet potato. Next one is शलजम। इसे आप शलजम भी कह सकते हैं और शलगम भी कह सकते हैं। इंग्लिश में इसे टर्निप कहते हैं। शलजम, टर्निप। नेक्स्ट वन इज खीरा। खीरे को इंग्लिश में क्यूकम्बर कहते हैं। खीरा या ककड़ी इंग्लिश में क्यूकम्बर। हलवा कद्दू इंग्लिश में इसे पंपकिन कहते हैं। हलवा कद्दू, पंपकिन। नेक्स्ट वन इज घिया कद्दू। इसे इंग्लिश में ग्रीन पंपकिन कहते हैं। घिया कद्दू, ग्रीन पंपकिन। नेक्स्ट इज बैंगन। इसे इंग्लिश में ब्रिंजल कहते हैं। बैंगन, ब्रिंजल। फलियों को इंग्लिश में ग्रीन बीन्स कहते हैं। फलियां, ग्रीन बीन्स। नेक्स्ट इज लाल मिर्च। इसे इंग्लिश में रेड चिली कहते हैं। लाल मिर्च, रेड चिली। नेक्स्ट vegetable है ब्रोकली। इसे इंग्लिश में भी ब्रोकली कहेंगे और उर्दू में भी ब्रोकली कहेंगे। नेक्स्ट वन इज शिमला मिर्च। इसे इंग्लिश में बेल पेपर कहते हैं। शिमला मिर्च, बेल पेपर। मकई को इंग्लिश में कॉर्न कहते हैं। मकई, कॉर्न। बाज़ लोग इसे मक्की भी पढ़ते हैं, दोनों तरह से ठीक है। कचालू को इंग्लिश में याम्स कहते हैं। कचालू, याम्स। नेक्स्ट वन इज करेला। इसे इंग्लिश में बिटर गोर्ड कहते हैं। करेला, बिटर गोर्ड। लौकी को इंग्लिश में बोटल गोर्ड कहते हैं। लौकी, बोटल गोर्ड।
Next one is तार। ये एक सलाद आइटम है जिसे English में सैलेड गोड कहते हैं। तार, salad gourd. Next one is अरवी। इसे English में टैरो रूट कहते हैं। अरवी, टैरो रूट। लास्ट vegetable है काली तोरी। इसे English में रिज गोर्ड कहते हैं। काली तोरी, ridge gourd. Thank you very much for watching this video. Please make sure to hit like and subscribe our channel. Have a happy day or evening there.